नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। हाल ही में एक सर जी से मेरी बात हुई दोस्तों, और उन्होंने कुछ एकदम अजीब बातें मुझे कही। हाल ही में मतलब उनसे मेरी बहुत दिनों से बात नहीं हुई थी, तकरीबन 6-7 महीने से। लेकिन उन्होंने कहा कि मुझे आपसे बात करनी है, और बाद में जब मेरी बात हुई उनसे, उन्होंने मुझे कुछ इस तरीके से बातें कही। पहले तो मुझे नॉर्मल लगी, लेकिन जब मैंने अंदर से झाँक कर कहीं ना कहीं उस बात को समझने की कोशिश करी तो मुझे सच में उससे बहुत अच्छी मतलब कुछ बातें मिली, और मैंने सोचा कि आपके सामने वो रखता हूँ। मैं यहाँ पर उनका नाम नहीं लेना चाहता, और उन्होंने भी मुझे कहा कि आप अगर आपको कहना है तो लोग इससे सीख सकते हैं, तो इसलिए मैं उनकी भी परमिशन मैंने लिया है ये सारी बातें कहने के लिए। बस उन्होंने कहा है कि मेरा नाम मत लेना, इसलिए मैं नहीं कह रहा। तो उन्होंने कुछ इस तरीके से कहा कि बचपन से उनको मतलब जैसे सामाजिक काम होना, मतलब किसी को मदद करना हो, अपना भी हिस्से का वो दूसरे को देते थे। तो इस तरीके से उनके जीवन में मतलब चीज़ें हो रही थी। और 2-3 बार कुछ इस तरीके से बातें हुई दोस्तों उनका कि जैसे हम बोलते हैं ना कि उनको कोई लड़की पसंद आई, और हो सकता है कि इनको भी लग रहा होगा कि मेरी उनसे शादी हो, लेकिन वैसा नहीं हो पाया। मतलब उन्होंने कहा है कि उनके शब्दों में एक तरफा प्यार जो होता है वैसा उनके जीवन में 2-3 बार हुआ, और उनको इस बात से भी बहुत ज़्यादा मतलब वो कह रहे कि उस वक्त मेरा मतलब मुझे बहुत ज़्यादा दुख का उसलिए सामना करना पड़ा। तो इस तरीके से उन्होंने बातें कही है। और बचपन से उनको मतलब भगवान के प्रति वगैरह की एक अच्छी सच्ची श्रद्धा की मैं भगवान से जाकर मिलूँ। वो ये कहते हैं कि अगर भगवान भी मेरे सामने आ गए तो मैं मतलब पैसा, प्रॉपर्टी, इन सारी चीज़ों को नहीं मांगूंगा। मैं भगवान से यही बोलूँगा कि इस दुनिया से मुझे बस आप अपने जगह पर लेकर जाना, क्योंकि मेरी सच में यहाँ पे रहने की इच्छा नहीं है। यहाँ पर किसी बड़े पद पर भी मुझे आप भेजो तो भी मुझे नहीं चाहिए, मुझे बस आपके साथ हमेशा रहना है। तो इस तरीके से उनसे विचार थे। तो वो ये कहते हैं कि मैं मतलब जिस तरीके से ऐसे विचार वाला जो इंसान है उसको अगर ये पूछा जाए कि पहले जन्म में तुम कौन थे, तो वो यही कहेगा कि मैं तो कोई संत वगैरह होऊंगा, या फिर मैं कोई एक शांत जगह पे रहने वाला एक योगी साधु वगैरह होऊंगा। इस तरीके से उन्होंने सोचा था। और इन्होंने अपना पास्ट लाइफ रिग्रेशन दोस्तों हाल ही में किया, और वो ये कहते हैं कि पास्ट लाइफ रिग्रेशन में उन्होंने जो चीज़ें देखी उससे पूरी तरीके से वो हैरान हो गए। वो ये कहते हैं कि मैंने अपने आप को एक दफ्तर में देखा, एक ऑफिस था और वहाँ पर बहुत सारे लोग काम कर रहे थे, और उनमें से ही मैं एक इंसान था। और मैं मतलब जिस तरीके से इस जीवन में उनको अपना सच्चा प्यार मतलब उस तरीके से जिनसे इन्होंने प्यार किया वैसा नहीं मिला। तो उन्होंने कुछ इस तरीके से बातें कही है कि उन्होंने कुछ इस तरीके से कहा है कि उस जीवन में उन्होंने बहुत सारे लोगों को वहाँ पर देखा। जैसे उनके दफ्तर में बहुत सारी महिलाएं भी काम करती थी, उस महिलाओं के साथ इनका संबंध अच्छे थे, मतलब एक दोस्ती बोलो या फिर हम जैसे एक दूसरे को मदद वगैरह करते हैं, हंसते वगैरह है वगैरह, एक दूसरे के से बात करके वगैरह। तो इस तरीके से बोलना चलना बहुत ही अच्छा था। और उनमें से उन्होंने कुछ इस तरीके से बात कही दोस्तों कि ये थोड़े से फ्लर्टिंग वगैरह लोग होते हैं ना, मतलब औरतों के साथ एकदम बात करना अच्छे से और उनको अपने मतलब बातों में लाना वगैरह, तो इस तरीके से वैसा उनका नेचर था मतलब उस जीवन का।
और वहाँ पर भी उनको मतलब कुछ दुख मिले थे, कुछ सुख मिले थे, कुछ कोई मतलब लड़कियाँ इनसे प्यार करती थी लेकिन इनको इंटरेस्ट नहीं है किसी में, कि ये कुछ लोगों से ये भी प्यार करते थे। मतलब ऐसी चीज़ थी जहाँ पर एक बड़ा कंक्लूजन तो वहाँ पर कोई निकल नहीं रहा था, लेकिन फिर भी एक वहाँ पर भी उस मतलब दुनिया में भी कहीं ना कहीं उस जीवन में भी उनके साथ आज जैसी चीज़ें हो रही थी, लेकिन थोड़ी सी अलग थी वो चीज़ें। उसके बाद वो ये कहते हैं कि उनका परिवार में भी इतना अच्छा नहीं था, मतलब जैसे परिवार के लोगों के साथ भी इनके अच्छे संबंध नहीं थे, तो परिवार से भी इनको बहुत ज़्यादा दुख मिला था। उनके जीवन में कुछ ऐसे भी लोग आए थे कि जिन्होंने उसको उनके लिए बहुत ही ज़्यादा खुशियाँ देने की कोशिश करी और इस जीवन में भी वो लोग इनको खुशियाँ देने की कोशिश कर रहे। तो वैसे ही उन्होंने देखा उस जीवन में उनको एक मतलब एक महिला थी जो उनसे पैसे मांगती थी और पैसे के लिए उन्होंने उसको मदद करी थी, और इस जीवन में भी वैसा ही कुछ इनके साथ घट रहा है। तो इस तरीके से मतलब वो ये कहते हैं कि ये सारी जो चीज़ें हैं वो देखकर मैं इसलिए चौंका क्योंकि मैं अपने आप को कहीं ना कहीं बचपन से स्पेशल समझता था कि मेरे साथ तो कुछ मतलब अच्छा होगा, या फिर मैं तो साधु संत के मतलब इसके बिरादरी का होऊंगा, या फिर मैं तो मतलब अच्छा अच्छे काम करने वाला इंसान हूँ, इस तरीके से मतलब मैं तो एक अच्छा इंसान हूँ। लेकिन मैंने आपको अपने आप को एक नॉर्मल ही इंसान के रूप में देखा, एक ऐसा इंसान जिसको मतलब नॉर्मल रूप से मैं ज़रा भी तवज्जो नहीं दूंगा, जिसको मैं एक बुरा ही इंसान कहूँगा, क्योंकि आध्यात्मिक स्तर पर उन्होंने उस जीवन में उन्होंने कुछ भी नहीं देखा और आज के जीवन में तो वो एकदम आध्यात्मिक टाइप के ऐसे ज़िंदगी जीने की कोशिश कर रहे हैं। तो इस तरीके से उन्होंने देखा और जब वो मुझसे बात कर रहे थे तो मुझे वो बोल रहे थे कि मुझे सच बोलूँ तो बहुत ही ज़्यादा दुख लगा ये सारी चीज़ें देखकर, लेकिन मैंने हाल ही में मतलब कुछ ऐसी भी मैं चीज़ें सीखा कि तुम्हारा जो भूतकाल है उसको तुम देखने की कोशिश मत करना, भूतकाल से तुम सीख सकते हो। हो सकता है कि उस जीवन में तुमने जो गलतियाँ की थी उसको तुम इस जीवन में सुधारने की कोशिश करो। तुम्हें जो मिलना है तुम्हें ना मिलना है, एक छोटे से इंसान की ऐसी सोच होती है, लेकिन जो सच्चा इंसान है वो इन सारी चीज़ों को नहीं सोचेगा। वो ये सोचेगा कि उसने दुनिया को आखिर क्या दिया है, आखिर दुनिया से मुझे क्या मिला है, इस तरीके से वो नहीं सोचेगा। दुनिया से उनको बड़े ही करोड़ रुपए मिले, लेकिन वो उसका जो सुख है वो उस वक्त के लिए है, लेकिन इस जीवन में उसका मुझे कुछ भी मोल नहीं है, क्योंकि अब वो उसके पास तो कुछ नहीं है। इस जीवन में मुझे किसी ने कुछ दिया तो अगले 2-3 जन्मों के बाद उसकी वैल्यू कुछ भी नहीं होगी, लेकिन इस जीवन में मैंने किसी को मदद की है और उसका आशीर्वाद मुझे मिला है तो 2-3 जन्मों के बाद भी उसके लिए मुझे खुशियाँ होगी, वो आशीर्वाद मेरे साथ होगा और उसकी वजह से मुझे वहाँ पर आध्यात्मिक स्तर पर बहुत बड़ी मतलब कहीं ना कहीं उसका फ़ायदा होने वाला है। तो इस तरीके से उन्होंने बातें कही और उन्होंने यही कहा कि इन सारी चीज़ों में एक भगवान जो है या फिर वो तीसरी जो ताकत है उसको एक विशिष्ट रूप देना वो यहाँ पर उचित नहीं होगा, लेकिन वो जो विशिष्ट ताकत है वो हमेशा हमारे साथ होती है, वो कहीं ना कहीं हमारे सामने वो से वैसे पल लाती रहेगी जब तक हम उस सारी चीज़ों से सीखते नहीं। मैं आज भी मतलब मुझे सच्चा प्यार नहीं मिला इसलिए रोता रहा, लेकिन फिर भी भगवान ने मुझे उससे भी बढ़िया कुछ आज मतलब दिया है, जो चीज़ मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिस पर मैं भरोसा कर सकता हूँ। तो इस तरीके से उन्होंने बातें कही और वो ये कहते हैं कि जब मैंने अपना जो जीवन देखा मैं एकदम दुख में डूब गया, लेकिन आज इस तरीके से जब मैं सोचता हूँ तब आज तो मुझे ऐसे लग रहा है कि इससे बुरा भी कोई ऐसा जीवन जहाँ पर मैंने 100 लोगों को मार डाला था, ऐसा भी जीवन मेरे अगर सामने आता तो मैं आज इन सारी चीज़ों के लिए माफ़ी मांगता और इसके बाद उतने ही लोगों का कुछ भला करने की कोशिश करता। तो इस तरीके से आज मेरी मन की जो दशा है वो हो गई है।
तो ये जो सारी बातें हैं दोस्तों उनकी, हम सबको कहीं ना कहीं यही सिखाती है कि हमारा भूतकाल हम नहीं जानते कि आखिर क्या कर्म करके हम इस जीवन में आए हैं, लेकिन हम ये जान सकते हैं कि हम कहीं ना कहीं उन सारी चीज़ों से आगे बढ़े। कोई ये भी सोचेगा कि हमें तो अपना पुराना जीवन नहीं दिखा, इस तरीके से हमें नहीं सोचना। जितना हो सके पुराना जीवन में चाहे कुछ भी हो, लेकिन आज भगवान जिस तरीके से हमें आगे बढ़ा रहे हैं तो उसमें कहीं ना कहीं हम अच्छा एक इंसान बने, कहीं ना कहीं मैं स्थितप्रज्ञ जैसा बनूंगा, कहीं ना कहीं मेरे हाथों से कोई भी बुरा कर्म ना हो। क्योंकि मतलब मैं सच बोल रहा हूँ दोस्तों, आज किसी का बुरा करते समय हो सकता है कि आज हमें कुछ ना लगे, लेकिन भविष्य में ऐसा भी एक आपका जीवन होगा कि जहाँ पर हमें एक अच्छा इंसान, एक अच्छी आत्मा बनने की मतलब हमें कोशिश करेगी ही हर एक आत्मा। ऐसे समय में हमें अपने भूतकाल के जीवन को, मतलब इस जीवन का समझो, हो सकता है कि इस जीवन में हमने पाप किए तो उसको लेकर बहुत ही ज़्यादा बुरा लगेगा जैसे उस इंसान को लगा। तो इस तरीके से बात है, इसलिए हमें अपने जीवन में ऐसा कुछ भी नहीं करना जिससे हमारे साथ मतलब हमें कल पछतावा हो, जिसकी वजह से हमारे सामने कल दुख आए। तो इस तरीके से हम अगर अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे तो ऐसा जो इंसान है बहुत ही अच्छे से अपने मतलब अपने जीवन के उद्देश्य को हो या फिर मोक्ष तक बहुत ही अच्छे से जा सकता है दोस्तों। तो दोस्तों हम अपने अगले वीडियो में मिलते हैं। आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
ज़िंदगी की रोशनी ये एक कंसल्टेंसी है जो ऐसे लोगों को मदद करने की कोशिश करती है जिन्होंने किसी अपने को खोया है या फिर जो लोग अपने जीवन में बहुत ही ज़्यादा दुखी है। जो लोग इस संस्था के साथ जुड़ते हैं उन्हें पास्ट लाइफ रिग्रेशन की ऑडियोज़ भेजी जाएगी, जिससे घर बैठे वह पास्ट लाइफ रिग्रेशन का अभ्यास कर सकते हैं और उन्हें 5 मेडिटेशन ध्यान की भी ऑडियोज़ भेजी जाएगी और इसके साथ साथ उन्हें PDF किताबें भेजी जाएंगी जो हिंदी और अंग्रेज़ी में है, जो मोबाइल पर या फिर लैपटॉप पर आप उसे पढ़ सकते हैं और 10 ऑडियो बुक्स भी आपको भेजी जाएंगी। तो दोस्तों, अगर आप इस संस्था के साथ जुड़ना चाहते हैं तो कृपया इस नंबर पे व्हाट्सएप मैसेज करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।